हेलो बच्चों आज का टॉपिक इस गर्मी के अंदर राहत देने वाला एक कॉंसेप्ट है आईए बात करते हैं फ्रीजिंग पॉइंट की अरे भाई ये जो गर्मी है इससे निजात पाने के लिए इससे दूर जाने के लिए बरफीली जगाहों पर जाना पसंद करते हैं रस्ते जाम हो जाएंगे समस्त्या हो जाएगी अब बरफ जम जाएगे निकलोगे कैसे सडकों पर बरफ जम गई निकलोगे कैसे तो जनरली उस परफ को हटाने के लिए नमक डाला जाता है नमक क्यों डालते हैं, सॉल्ट क्यों डालते हैं और क्या इसके कोई फाइदा है और अगर फाइदा है तो क्या कोई नुकसान भी है हर चीज का फाइदा भी होता है तो नुकसान भी होता है तो आज बात चलेगी freezing point और depression in freezing point मैंने बच्चे freezing point actually होता क्या है boiling point की last हमने बात की थी elevation in boiling point की हमने जिक्रिट किया था और वहां हमने कहा था कि देखो liquid से gas की तरफ जा रहे हो vaporize हो रहे हो और vapor pressure क्या होता है pressure exerted by the vapor on the walls of the container at equilibrium अब दोस्तों आज हम एक और equilibrium की बात करने वाले हैं और वो equilibrium क्या है उस पर चलते हैं वर सबसे पहले आज जो पढ़ेंगे in short उसकी कुछ बातें बता देता हूँ जिन बच्चों को जल्दी है जो दूवा वीडियो नहीं देखना चाहते है वह इतना देखके नकर है जो वीडियो नहीं देखना चाहते हैं जो अनन्द लेशıyı कर द देखके और तो यह उन बच्चों के लिए बहुत सिंपल जो यह करें और भागें फटापट इनको मास लाने बस हमस्ट्री सीखे ना सीखे क्या करना है तो उन बच्चों के लिए ग्यान है यह फ्रीजिंग पॉयंट अब से पहले फ्रीजिंग पॉयंट को निफाइन हम कर रहे हैं रिजंग फ्रीजिंग पॉयंट equal कर दिया, but there is an equilibrium आपने बराबर कर दिया अब इसको discuss करूँगा लेकिन इसको बहुत चल दिया, notes बना के भावना है वो यह देख ले फटा-फट बाकी अराम से चलते चलो मेरे साथ A solution freezes when its vapor pressure equal to the vapor pressure of pure solid solid अब एक चीज सोचो क्या freezing point को यह melting point भी कह सकते हैं जिकर करेंगे Whenever a non-volatile solute is added to the volatile solvent इस vapor pressure decreases यह हम जानते हैं, इस chapter में हम शुरुआत से यह चला रहे हैं यही बात फिर से आ गई delta TF हो गया और delta TF basically क्या हो गया बच्चों जड़ाए समझ लेना अब यहाँ पर क्या है देखें delta TF की बात चलेगी और वो बराबर होगा KF into Mk last मैंने बताया था molality क्यों लिया है KB क्या है, यह सब मैंने बताया था वहाँ पर KB था molal elevation constant यहाँ पर KF है, molal depression constant आईए, dilute solution के लिए होगा यह सब बात रहे गया और यह graph है अब इस graph को जरा समझने है फटा-फट उसके बाद इसको और आग रिटेल में जाएंगे लेकिन देखें जाए बच्चों यह liquid solvent था ठीक है, यह देखें जाए ध्यान से यह liquid solvent था यह उसका vapor pressure है vapor pressure का excess है यह temperature का बढ़ा रहे हैं तो यह pure solvent का vapor pressure है और यह आपका solution का कम तो होना बिल्कुल लाजमी सी बात है non-volatile solute डालते हैं तो vapor pressure कम हो जाता है तो देखिए, यह जो layer है यह solvent वालेगी और यह solution की कम है ना जी, आजी बिल्कुल है अब अब अच्चों आप temperature कम करना शुरू कर रहे हैं ओ liquid का माल लो पानी था उसका temperature कम करते जा रहे है यह temperature बढ़ रहा था हम नीचे ऐसे जाते वे कम करने कम करते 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 इस temperature पर पानी जो है अब धीरे धीरे आइस का पहला particle डेवलप हो गया यानि अब इसके बाद अगर देखूँगा तो यह frozen solvent है यह जो था यह liquid portion का था इस point से ice बनना शुरू हुआ और यह सारा आइस का है अब एक सी जहां से देखूँगा यह जो बनना शुरू हुआ यह जो temperature है इहां से पानी जो था बरफ बनना शुरू हो गया और अब यह सारा बरफ का वेपर प्रेशर चल रहा है पानी तो बरफ बन गया ना गुरू अब उसके वेपर प्रेशर को बरफ का ही तो वेपर प्रेशर का होगे तो यह freezing point हो गया प्योर फॉल्वेंट का अब यह बरफ ता है और यह नीचे वाला जो देख रहे हैं यह बरफ वाले से टच करेगा वहीं पर तो दौनों के वेपर प्रेशर बराबर हुए हैं वसी को तो freezing point बोलोगे अब अब देखो यहाँ पर जो था यह solution का था solvent का था और यहां solution का है solvent के मुकाबले solution का freezing point कम हो गया इसी को आप depression कह देते हैं किसी के बारे में ग्याद करेंगे लेकिन आप क्यों हो जाता है इस पर आ जाते है तो बच्चे यह नोट बना सकते हैं यह formula है depression freezing point का formula हो गया molar lady का formula पूरा कर देंगे यह बंज देगा अगर टी एफ हो गया molar mass निकालने काम आते हैं अब हम बात करेंगे क्यों हो गया जो बच्चे आप चाहते हैं चैप्टर में अरण लेना तो बाता है liquid अभ्ध्यान से लेखना है और solid के बीच में आपका एक equilibrium चल रहा है freezing point जैसा मैंने बता भी दिया यह वो temperature है जहाँ vapor pressure of solid बराबर हो जाता है vapor pressure of liquid तो देखके तो नहीं बच्चे बड़ा असान concept जो हमने अभी यहाँ देखा था यह वाला point यह वाला point था यह solvent का था और यह वाला point solution का था यहाँ पर बराबर हो रहे हैं यह पर बराबर हो रहे हैं यह पानी था यह ice था यह ice है और यह pollution है अब आप एक चीज़ देखें यहाँ पर हम equilibrium की बात कर रहे हैं जब pure solvent था जैसे हमने boiling में समझा था जब pure solvent था उसके वेपर मानली जी निकल रहे थे और pressure बना रहे थे तो वह equilibrium में था solid के साथ solid solving था एक equilibrium था अब आपने यहाँ पर add कर दिया non volatile solid इस भाही ने आके तो सारी problem create कर दिया यह आया और इसने इसके इसको convert कर दिया solution में और इसका वेपर pressure कम कर दिया अहाँ ली शेटे लियर बाबु जग गए अरे यार हमारे होते वे तुम पंगालोगे क्या अब जैसे ही pure solvent solution में तबदील हुआ और उसका वेपर pressure कम हुआ वैसे ही equilibrium की बत्ती लगए अब यह reaction इस direction में move करेगी क्यों अरे बराबर करना है ना यार वेपर pressure अच्छा खासा equilibrium था तुमने जबरदस्ती एक non volatile solute ठोक के खतम कर दिया equilibrium अब equilibrium की तो फितरत है वो तो अपने आप को maintain करना चाहता है इसका मतलब अब solid liquid की तरफ transfer हो रहा है यानि जिस temperature पर जीरो डिगरी पर पानी और आइस बने हुए थे एक equilibrium में थे आपने अब salt add कर दिया अब समस्या हो गई और हमेशा ध्यान दखना यह solvent ही होता है जो solidified होता है solute नहीं होता क्रिस्प्राइशन की solidification की अब salt add की ऐसे ही किया अब ice जो है जो solid state में थी वो liquid की तरफ convert होना शुरू हुई इसकी तरफ convert होना शुरू हुई अब मुझे इसका मतलब यह हुआ कि मुझे अब और temperature low करना होगा पहले जो ice zero degree पर बनती वे नजर आ रही थी अब वो zero से कम ले जाना पड़ेगा temperature क्यों क्यों कि ये इस तरफ move करना चाहरा है ये इस तरफ move करना चाहरा है तो temperature और low करना पड़ेगा यही depression है पहले zero पर हो रहा था और अब मान लो कुछ आपका minus one degree पर जाके हो रहा है हो गया depression पार्टिकल मूफ करने लग गए ना लिक्विड के दर जाने लग गए ना solid maintain रखने के लिए उन पार्टिकल की energy कम करना पड़ेगा और temperature down करना पड़ेगा एक चोटा था example और लेकर समझना जाएगा इसको इस तरह ले लो जिनको सिर्व याद करना है इतनी हाड़कोर केमिस्टी में नहीं गुटना बाइया boiling में आप liquid से gas में जा रहे थे हैं कहां जा रहे थे liquid से gas आप bond energy कम करना चाह रहे थे पट non volatile तो bond energy बढ़ाता है निकलना मुश्किल करता है तो we need to supply more heat solid में आप उल्टा कर रहे हैं तो उसको elevation कर दो इसको depression कर दो कानिक हता है ऐसे याद कर लो अकि formula दोनों सही है लेकिन यह chemistry थी जो मैंने बताया यह समझ मैंना चाहिए तो यह मेरा प्योड वाल्वेंट तो यह मेरा प्योड वाल्वेंट तो अब इससे कमी होगा solution का था यह solution का था अब किसी एक point पे यह water से ice बनना शुरू हुआ देखो यह solid था ना बिटा temperature बढ़ाते वे solid के वेपर आने शुरू हुए यहाँ पर यह सारा solid ही था यहाँ पर इस temperature पर यह solid liquid में convert हुआ है इसे मैं क्या बोल सकता हूं melting point यह transition point है इस पर solid liquid में convert हुआ इसी पर कि इससे नीचे जाओंगा तो liquid solid में convert हुआ जाएगा यानि तब यह freezing point के लाएगा देखने का नजरिया है किस हिसाब से देख रहे है शादी हो रही है लड़की वाले की तरफ से हो तो घराती कहे जाओगे लड़के वाले की तरफ से हो तो बराती कहे जाओगे solid की तरफ से देखोगे तो melting point कह दोगे इसको और liquid की तरफ से देखोगे तो freezing point कह दोगे बात पलने पड़ गए लेकिन बिचारा solution जो था अब यह सब आईस का vapor pressure है इसको बराबर तो आना पड़ेगा ना solution को भी यह ऐसे extend करते वे इस point पा है तो ध्यान से देखो पहले जो freezing point था वो यह final freezing point now when we have to find out the depression and freezing point value हमेशा positive लेनी है तो T1 minus T2 होगा माम ने T2 minus T1 करवाय था and that will be directly proportional to molality again because ratio से बेटर अब concentration की बात करो और दूसरा मोल fraction बात करता है fraction fraction means percentage वो नहीं चाहिए proper concentration इस त्याद की है जो हमें बता रहा है कि इस segment मोल पर किलोग्राम में क्या है अब इसको delta TF कहे दो इसे खोल लो यह KF कहे लो यह M कहे लो यह M कहे लो तो यह मोलल depression constant होगे है also known as cryoscopic constant I hope now this is pretty much clear to everyone and now we will move forward for some problem from NCRT depression freezing point आगा यह वही graph है पिता and this is the delta TF नमस्ते अच्छा जी dilute solution directly proportional to molality है यह भी सबको पता है cryoscopic होकर एक चीज़ ध्यान नहीं अब आनन्दा है यह KF और KB के value है यह delta H मतलब है धल्पी वेपराइजेशन यह फ्यूजन आ रहा है देखो वही point है उसी को melting कह रहा हूं उसी को freezing कह रहा हूं ठीक है ध्यान रखना है इस दोनों आपको चाहिए सवाल तो हल्वे होते हैं इसमें बिल्कुल 45 ग्राम ऑफ इसलिन ग्लाइकोल इसमें अब यह देदिया तुम्हें बी देदिया तुम्हें यानि इवन मास फोल्यूट है इवन आस वालमेट रीजिंग वाइशन देखो धियांट निकालना है के एफ दिरेक्षा होता है पानी का 1.86 नहीं दिया हो तो आप यूस्स करेंगे इसको और यह ध्यान रखना ह है बागी को दिख करेंगे रहा ना देखो 1.86 के भी कितना था था लास्ट वाइं देखो ध्यान से 0.5 यहां पर दिरेक्षा होगा देखो लेपर प्रेशर प्योर बेंजिन वाले आगए यह भी कराए थे रेक्टिस कर रहे हो ना घर पे नहीं तो बत्ती बुछ जाएगी यहां नहीं करोगे तो 0.5 यहां पर पूरा मैं 12 का लेबस कवर करूंगा टॉपिक वाइस चलूंगा पूरा कवर करूंगा लेबस ऑक्तुबर नवम पर सक पूरा होगा 12 का आराम आराम से और सॉलुशन के बाद अब इलेक्ट्रो शुरू होगा उससे बाद कानेटिक्स और और कुछ और पढ़ना है आप बता जाना 11 के अंदर अपर खुला हुआ है तो वह वीडियो भी अप्लोड कर रही है टीम आपको देख करनेगे आप के अंदर आपको इसके वरक्षीट मिल जाएंगे अल्दे बेरी बैस बच्चों मिलते हैं आपको से नेक्स्ट लाज़िए